नमस्क्रा दोस्तों, मैं इवान सेंग, कैसे हैं आप सब, सबसे पहले शुक्री आदा करूंगा, इंडिया वॉच न्यूस चानल का, इसके माध्यम से आज आप सबसे जुड़ने का मौखा मिला, वॉल, सब को पता है कि आज पूरा विश्व एक वैश्वित महामारी के दौर इसका नाम है करूना वायरस, इसी को मद्दे नज़र रखते हो हमारे देश के प्रधान मंतरी माननी श्री नर्म रभोदीजी ने एक देश व्यापी लॉकडाउन का आवान किया है, देखे, बहुत सरे लोग इस लॉकडाउन को मान रहे हैं, बहुत सरे लोग इस लॉकडा इसका इलाज बता रहे हैं फिलाल के लिए वो ये है कि सोशल डिस्टेंसिंग, यानि एक दूसरे से दूरी बना के रखे है, क्यों? क्योंकि ये छूने से पहलता है, ये आपके थूप के पार्टिकल से फैलता है, तो जितनी दूरी बना के रखेंगे, उतना आपके और हमा करके बाद डिस्कुशन करते हुए, करोना वाइरस के बारे में मिल जाएंगे आपको, लेकिन समझने की ज़रोत ये है कि आप सिर्फ अपने लिए खत्रा पाइदा नहीं कर रहे हैं, बलकि पूरे समाज के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने माबाप के लिए, सब के कि ये एक बंदे को होगा, वो एक बंदा अपने साथ और दस लोगों चोड़ देगा, वो दस लोग और सौ लोगों चोड़ देंगे, तो अगर हमें इस करोना नामा घातक बिमारी से बचना है, जब तक दवाई नहीं मिल जाती, जब तक वैक्सिन तयार नहीं हो जाता, त इसका उपाई क्या है, इसका उपाई सिर्फ एक ही है, कम्पीट लोगडाउन का पालंग करिए